वैसे तो मेरे शोब भाग्य लक्ष्मी का भी भाग्य काफी स्ट्रॉंग है आप देखे कहानी में ऐसे ऐसे इंट्रेस्टिंग मोड आते हैं कि आप सब हमारी कहानी से बंधे रहते हैं और यहां तो होती है ट्विस की पाटी आई मीन तो से एक ट्विस जाता है तो दूसरा रहता है तयार तब ही तो है यहां आपके लिए भरपूर एंट्रुटीन में तो चलिए फ़र दिखाते हैं आपको कहानी काफ़ेट लेकर चलते हैं आपको फटा फटा था कि लक्ष्मी के सेक्पर फिर एक बार रंजीत के चंगुल में फ़सी लक्ष्मी फिर पहुचा रिशी बनकर रक्षक और फिर एक बार नहीं हो पाया रिशी और लक्ष्मी का आमना सामना जी टीवी के सीरियल भागी लक्ष्मी में आ रहे है नए-नए ट्विस्ट भई जैसे तैसे कर लक्ष्मी पारो और शालू रंजीत के चंगुल से भाग निकलने में कामियापत हो गई लेकिन रिशी भज गया जिसके चलते लक्ष्मी ने शालू और पारो दोनों को वहां से भगा दिया ऐसे में शालू पारो को लेकर वहां से भाग तो निकली है लेकिन रंजीत के बदमाशू की नजर उस पर ना पड़े इसलिए देखिए कैसे शालू पारो को छिपा रही है और कोशिश कर रही है पारो को उनसे बचाने की पारो तो अभी बचके मेरे चंगूल से निकल चुकी है पारो को जो मेरे दोन अलाइक चेंटर पंटर थे उन्होंने छोड़ दिया है वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो पारो तो अभी मेरे हाथ से निकल गए है वस लक्षमी मेरे हाथ में बची है तो मैं वैसे ही बर करार रखना चाहता हूँ ताकि लक्ष्मी मेरे पास जरूर है भई पारो तो रंजीत और उसके गुंडों की नजरों से बाल-बाल बच गई है लेकिन लक्ष्मी जो पहुँची थी रोहन के पापा को बचाने के लिए वो रिशी के साथ साथ खुद भी फस गई है रंजीत के चंगुल में और दोनों बिहोश है भई अब तो लगा था कि रिशी और लक्ष्मी का आमना सामना होगा लेकिन बेहोशी की हालत में ही फिर एक बार रंजीत लक्ष्मी को उठा कर ले गया है और फिर एक बार अधूरा रहे गया इन दोनों का मिलन भई लक्ष्मी के लिए दिवानगी तो रंजीत के सर चड़कर बोल रही है वो तो अब जिद पे आ गया है कि वो लक्ष्मी से बिहार रचा कर रहेगा देखना होगा कि क्या रिशी फिर से पहुचेगा लक्ष्मी को बचाने के लिए क्या तब होगा रिशी और लक्ष्मी का आमना सामना मुंबई से कैमरामेन वहादत के साथ ब्यूरो रिपोर्ट तो हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो जरूर करें नाम तो आप सब जानते ही हैं सास बहु और बेटिया और हाँ साथ की साथ हमें फॉलो करें इंस्टेग्राम पर भी